Welcome to my channel, this is Nasir Rather. So guys, आज मैं एक ऐसी वीडियो के साथ आया हूँ जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही मज़ेदार वीडियो है। और uh, जो जो स्कॉलर हैं उनका नाम है Henri Fayol, जो एडमिनिस्ट्रेटिव थिंकर हैं। देखो, ये जो वीडियो है ये आपने एंड तक देखनी है, आपके बहुत सारे क्लियर जो है छोटे छोटे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। खास करके जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में हम जो ही इसको पकड़ते हैं पहले पहले तो हमें बहुत सारी मतलब कि बहुत सारी परेशानी आ जाती है इसको समझने में। तो आ, आज मैं एडमिनिस्ट्रेटिव थिंकर के साथ आया हूँ, Henri Fayol जो पहला एडमिनिस्ट्रेटिव थिंकर है। इसके बाद भी मैं बहुत सारी सीरीज़ लेके आऊँगा मतलब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की। तो पहले हम समझने की कोशिश करेंगे Henri Fayol को। तो सबसे पहले जो है देखो गाइस, जो फायल थे ये 1841 में फ्रांस में पैदा हुए हैं। उन्होंने एज ए इंजीनियर जो एक माइनिंग कंपनी में काम किया और 1888 में जो है वो एक मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए किसके, एक कंपनी के। और जब उन्होंने ये सब कुछ किया तो अपने इस एक्सपीरियंस के बेस्ड पे उन्होंने दो बुक्स लिखी। एक बुक लिखी उन्होंने जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट जो 1916 में लिखी, और दूसरी लिखी the theory of administration in state जो कब लिखी, 1923 में। और इसी बुक के बेस्ड पे जब उन्होंने ये बुक्स लिखी तो इन बुक्स के बेस्ड पे उसको क्या बोला गया, he is recorded as the founder of managerial approach. उन्होंने एक नई अप्रोच की एक मतलब फाउंडेशन डाली, और वो नई अप्रोच क्या थी, मैनेजरल अप्रोच, या इसी अप्रोच को हम क्या बोलते हैं, मैनेजमेंट प्रोसेस स्कूल भी बोलते हैं। तो आप देखते हैं कि Henri Fayol ने इस वाली अप्रोच में क्या बोला है। तो सबसे पहले हमने देखना इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी क्या है। देखो, इसको कोशिश करेंगे समझने समझने की कि एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी क्या है फायल की। देखो, कुछ थिंकर्स के लिए मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये दो चीजें हैं, मतलब these are two two things. कौन सी? आ, मतलब मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन। अब मैनेजमेंट को क्या बोलते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन को क्या बोलते हैं, तो अभी हम फायल नहीं पढ़ रहे हैं, अभी फिलहाल हम डेमोक्रेटाइजेशन पढ़ रहे हैं कि मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन कुछ स्कॉलर्स के लिए, कुछ थिंकर्स के लिए अलग है। मैनेजमेंट उनके लिए वो चीज़ है जो सिर्फ हम बिजनेस और इंडस्ट्री में यूज़ कर सकते हैं। मैनेजमेंट उस एक्टिविटी को बोलेंगे जो सिर्फ इंडस्ट्रीज और कमर्शियल अंडरटेकिंग में यूज़ होती है बिजनेस वगैरह के लिए। और एडमिनिस्ट्रेशन उस चीज़ को बोलते हैं जिसमें जो सिर्फ एक गवर्नमेंट के किसी खास एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करने में काम आती है। लेकिन फायल क्या बोलता है, फायल बोलता है कि ये जो मैनेजमेंट है और एडमिनिस्ट्रेशन है इनमें कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं है, कोई भी फर्क नहीं है। मैनेजमेंट जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करती है गवर्नमेंटल एक्टिविटीज़ में भी और बिजनेस अंडरटेकिंग में भी। तो ये बोलता है कि ये डेमोक्रेटाइजेशन या इनको डिफरेंस करना कोई ज़रूरी नहीं है, ना ही ये अलग अलग चीज़ें हैं, ये दोनों एक ही चीज़ है। तो उसके बाद फ़ाइल आगे क्या बोलते हैं कि बोलते हैं कि अगर हमने ऑर्गेनाइजेशन का नेचर देखना हो, हो, होगा या हमने गवर्नमेंट का नेचर देखना होगा तो इन दोनों में कुछ एक्टिविटीज जो है वो कॉमन है। क्या एक ऑर्गेनाइजेशन में और एक गवर्नमेंटल जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें कुछ चीज़ें जो है वो क्या है वो क्या है वो एक समान है, एक जैसी। सिक्स एक्टिविटीज जो है हर हमेशा प्रेजेंट होती है एक ऑर्गेनाइजेशन में भी, यानी एक इंडस्ट्री में भी, एक प्राइवेट मैनेजमेंट में भी और एक गवर्नमेंटल एक्टिविटीज़ में भी जब गवर्नमेंट कोई काम करती है। तो क्या है, सबसे पहली जो है टेक्निकल एक्टिविटी। बोलते हैं देखो टेक्निकल एक्टिविटी जो दोनों चीज़ों में है, ऑर्गेनाइजेशन में भी है और प्लस यहाँ पे भी हमारे पास गवर्नमेंट में क्या है, प्रोडक्शन, मैन्युफैक्चरिंग और गोल अटेनमेंट दोनों चीज़ों में होते हैं। देखो प्रोडक्शन मैनेजमेंट भी करती है, एक ऑर्गेनाइजेशन भी करती है, गवर्नमेंट भी करती है, हाँ? मैन्युफैक्चर दोनों चीज़ें करती है, गोल अटेनमेंट दोनों का होता है। कमर्शियल एक्टिविटी, बाइंग सेलिंग तो दोनों करते हैं, गवर्नमेंट भी करती है, organisation. Financial activity, financial activity दोनों करते हैं कि कैपिटल का यूज़ कितना होना चाहिए, फिक्स रिसोर्सेज क्या है, हाँ? Security activity, protection life and property दोनों में है। अच्छा, अकाउंट्स एक्टिविटी, बैलेंस शीट और कास्ट वगैरह ये दोनों चीज़ों में है, हाँ। और मैनेजरल एक्टिविटी क्या है, मैनेजरल एक्टिविटी वो वाली एक्टिविटी होती है जो उन इन ऊपर वाले सबको क्या करती है, मैनेज करती है। तो ये सब में बोलते हैं कि irrespective of nature of organisation six activity जो है सारी प्रेजेंट होती है। तो ये technical activity, commercial, financial, security activity, account activity और लास्ट वाली जो मैनेजरल एक्टिविटी है ये एक ऐसी एक्टिविटी है जो ऊपर वाले इनको क्या करती है, मेंटेन करती है। तो ये ये किसमें यूज होती है, ये जो हमारे पास दोनों ऑर्गेनाइजेशन में भी और गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन में भी है। उसके बाद फाइल क्या बोलते हैं, फाइल का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो है एलिमेंट ऑफ मैनेजमेंट। और एलिमेंट ऑफ मैनेजमेंट को वो क्या बोलते हैं, पी ओ ट्रिपल सी। अब पी ओ ट्रिपल सी क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। देखो पी से प्लानिंग, ओ से ऑर्गेनाइजेशन, सी से कमांड, सी से कोऑर्डिनेशन, सी से कंट्रोल। अब क्या बोलते हैं, बोलते हैं हर एक ऑर्गेनाइजेशन में या हर एक, देखो अब उसकी मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन में कोई फर्क नहीं है, तो हम इसको डायरेक्ट पढ़ेंगे। क्या है कि एलिमेंट ऑफ मैनेजमेंट जो है वो पी ओ सी सी है, चाहे वो गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या डायरेक्ट जो हमारे पास प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हो, तो उसमें हमने डायरेक्ट ये पढ़ना है कि दोनों में ये चीज़ें होती है। अब प्लानिंग क्या है, सबसे पहले एक प्लान बनाते हैं फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन के लिए, क्या क्या रहेगा फ्यूचर में, हमने क्या करना है। हर एक मैनेजमेंट में ये चीज़ होती है। ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन क्या है कि हमें हमारे पास जो है आ, मतलब कौन कौन सी एक्टिविटी करनी चाहिए, हाँ, और कौन कौन सी एक्टिविटी जो हमारे पास इंपॉर्टेंट है, चाहे वो मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन है या ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन है। मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब ये है कि हमें कौन किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, हाँ, नेसेसरी यानी मटेरियल कौन कौन और ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन मतलब इंसान कौन कौन यूज़ होगा, स्किल्ड लेबर क्या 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 कमांड, हाँ, इशूइंग ऑफ डायरेक्शन, ये तो हर एक इसमें होता है मैनेजमेंट में। कोऑर्डिनेशन, हमने क्या करना है कि हारमोनी और वर्किंग टुगेदर जो है हमने एक कंसेप्ट लाना है, हाँ, लो, लोगों के बीच कोऑपरेशन लाना है। कंट्रोल, पीपल्स को क्या करना है कि वो कमांड को और इंस्ट्रक्शन को सुने, हाँ, तो ये बोलते हैं ये एलिमेंट्स है मैनेजमेंट के, ये हर एक जगह जो है मौजूद है। और सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट जो है फाइल का है वो गैंग प्लैंक है। क्या है? गैंग प्लैंक। देखो गैंग प्लैंक का मतलब क्या है, सुनो, गैंग प्लैंक का मतलब ये है कि हमने एक ऑर्गेनाइजेशन में किसी एक बंदे से बात करनी है तो पहले क्या होता था, पहले ये कहानी सुनो, पहले जो ऑर्गेनाइजेशन होती ट्रेडिशनल जो था, ट्रेडिशनल में ये क्या सिस्टम होता था कि उनको क्या करना पड़ता था, एक बहुत ही बड़े एक लेवल से होके बात करनी पड़ती थी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं समझाता हूँ, यहाँ मैंने एक डायग्राम बनाई है, तो डायग्राम में जैसे एफ को एन से बात करनी है, एफ को एन से बात करनी है। अगर पुराना दौर होता, पुरानी ऑर्गेनाइजेशन, तो इसने पहले एफ को ई से, ई से डी सी, ए ऐसे पहुंच के ए तक, ए से फिर ये ऐसे चलता चलता फिर मैसेज एफ तक, ये एन तक पहुंचता। तो अब इसने गैंग प्लैंक का एक कंसेप्ट दिया, वो क्या बोलते हैं कि अगर इस एफ को डायरेक्टली एन से बात करनी होगी तो इसके लिए एक ज़बरदस्त ट्रिक ये है कि इसको क्या करना है, इसने अपने इमीडिएट सुपीरियर से बात करनी है और इसने भी अपने इमीडिएट सुपीरियर से बात करनी है। जैसे एफ ने एन से बात करनी है तो एफ ने ई से इजाज़त लेनी है कि मैंने इससे बात करनी है। जब ये इससे इजाज़त लेगा तो जब इसको मैसेज पहुंचेगा कि ये मुझसे बात करना है तो ये भी अपने इमीडिएट सुपीरियर से इजाज़त लेगा, ठीक है। तो ये भी इसको देगा इजाज़त, ये भी उसके बाद ये डायरेक्टली बात कर सकते हैं। तो ये गैंग प्लैंक का जो है बहुत ही ज़बरदस्त एक कंसेप्ट है जो फाइल ने दिया। इससे क्या होगा, इससे जो है बहुत सारा टाइम जो है इनका बच जाता था, जो अपने सुपीरियर अथॉरिटी से अपने सबॉर्डिनेट जो सुपीरियर था उससे मतलब आ, क्या लेते थे, एक थोड़ी सी आ, मतलब कि आ, ये लेते थे आ, आ, मतलब कि बात करने के लिए रिक्वेस्ट करते थे तो वो उनको बात करने देता था। तो गाइज ये था एक छोटा सा कंसेप्ट था Henri Fayol का। I hope कि आपको थोड़ी बहुत मज़ा भी आया होगा, समझ में आएगा होगी। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, have a nice.